Welcome welcome to my channel Biswajeet Researchcenter. अभी आप लोगों को जैसा पता है कि Bangalore में, India में एयर शो हो रहा है, जो कि एशिया का अभी तक का सबसे बड़ा एयर शो है। यहाँ पे आप समझ के चलो ऐसी कोई भी कंपनी नहीं है, छोटी हो या बड़ी, मिनिमम जिसने स्टेक रखा है अपना एक Defense में, वो यहाँ पे आई हैं और अपना प्रदर्शन कर रही हैं। ये इतना बड़ा एयर शो है कि इसमें आप समझ के चलो कि बाहर देश के कंपनीज तो छोड़िए, इंडियन कंपनीज तो हैं ही, प्लस बाहर की कंपनीज, प्लस जो भी देश हैं, यहाँ तक कि जिन देश के कंपनीज नहीं भी आई हैं, उनको कुछ हथियार परचेज करना है या देखना है उसका कि वो किस टाइप से रिलायबल हैं, इसके लिए वहाँ के नेवी के हेड, एयरफोर्स के हेड, प्लस आपके आर्मी के हेड, ये लोग भी आए हुए हैं वहाँ पे काफ़ी सारे कंट्रीज के। और ये आपको बता दूं, एशिया का सबसे बड़ा एयर शो चल रहा है। यहाँ पे हथियारों की खरीद फरोख्त तो हो ही रही है कि कौन डील्स भी हो रही हैं, काफ़ी सारे हम लोग ले रहे हैं दूसरों से, काफ़ी लोग जो हैं India से खरीद रहे हैं, ये तो हो ही रही है। लेकिन यहाँ पे अलग से एयर शोज भी चल रहे हैं जिसमें हर कोई अपना अपना एयरक्राफ्ट, जो फाइटर एयरक्राफ्ट्स है, प्लस ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट्स, आपको मिड रिफिलिंग एयरक्राफ्ट, जो भी टाइप के हथियार हैं, गन्स छोटे हो गए आर्मी के लिए, नेवी के लिए, अलग-अलग चीज़ें का प्रदर्शन चालू है। तो यहाँ पे लेकिन मेन फोकस जो आ रहा है वो दो कारण से आ रहा है। एक तो अमेरिका ने भी अपना F35 लाया है यहाँ, दूसरा आपका हमारा भी फिफ्थ जनरेशन का एयरक्राफ्ट जो है वो भी वहाँ पे खड़ा है, AMCA जो प्रोडक्शन में आएगा हमारा। ये हमारा AMCA जो बन रहा है ये फिफ्थ जनरेशन का बन रहा है। और इसमें आपको बता दूं Engines का भी डील होने की बहुत बड़ी संभावना है। अपनी खबर पर मेन आता हूं कि क्या ये खबर है। एक्चुअली आप देखेंगे तो हम लोग जो AMCA बना रहे हैं इसमें हम लोगों ने अपना नीश, सबसे ज़्यादा टेक्नोलॉजी सब कुछ डाला है, टोटल प्लेन का टेक्नोलॉजी अपना है। सिर्फ एक जगह पे हम हर बार असफल हो रहे हैं, वो है पार्ट है Engines. तो Engines का लेके अभी फिलहाल जो AMCA हमारा फर्स्ट बैच बनेगा, इसमें हम लोगों का बात भी किया हुआ है, हम इसमें General electrics के Engines डालेंगे। मैंने पहले वीडियोस में भी आपको बताया था कि तीन देशों के साथ जो अपना एयरक्राफ्ट, फाइटर एयरक्राफ्ट या दूसरे भी एयरक्राफ्ट्स के Engines बनाने में महारत हासिल है, ये France है जिसका saffron आता है, General electrics है जो यूएस का है, pratt&whitney है ये भी यूएस का है, और Rollsroyce ये यूके का है, मीन्स England या Britain, आप जो भी कह लें। तो इन चारों से ही बात चालू है। मैंने अपने पहले में भी बताया था कि हर कोई हमको अपना चीज़ देने को अभी कर रहा है या आगे बढ़ रहा है हमारे साथ शेयर करने के लिए टेक्नोलॉजी।
सबसे तो बात चालू है और हम लेकिन अपना इंजन बनाने का देखे थे, लेकिन हम उसमें बार बार फेल हो रहे हैं। और अगर फिर से हम अगर अपना इंजन बनाना जाएं तो वापस आप समझ के चलो 20 साल तो कहीं नहीं गया। लेकिन जिस हिसाब से पाकिस्तान चाइना का खतरा बढ़ रहा है, पाकिस्तान को तो अकाउंटेबिलिटी ही नहीं है, but he is a part of China only मैं बोल सकता हूँ, तो उसके हिसाब से हमको बहुत जल्द कुछ करना पड़ेगा। तब जाके India ने को वेंचर में बनाने का ट्राई किया या फिर उस पर अपना डील साइन की। तीनों ने अपना अपना ऑफर रखा, ऑफर में सब कुछ सही था, लेकिन इन तीनों देशों ने क्या ऑफर दिया था? पहला, हम आपको टेक्नोलॉजी भी देंगे, यूएस बोला था लिमिटेड देंगे लेकिन देंगे, फिर बाद में बोला था देंगे, लेकिन इसमें होगा क्या, हम अपने लिए चाहे जितना भी बनाने as per licence production technology लेके, लेकिन हम इसको बेच नहीं सकते हैं, we can't export. तो यही चीज़ India को खल रही थी, इसके लिए अभी तक ये साइन नहीं हुआ था, लेकिन बाय फोर्सफुली हम लोग को करना ही पड़ता था, क्योंकि ये छोटा टर्म जो है, पहला जो अपना मैच निकलेगा AMCA का GE इंजन के साथ, ये एक छोटा सॉल्यूशन है, ये लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन नहीं है। बाद में तो हमको अपना इंजन से चाहिए। फिर बातें बढ़ती गई, देखा जब यूएस ने कि saffron भी उतर गया है, अपना टेक्नोलॉजी मैक्सिमम देने को तैयार हो रहा है, तब उसने pratt&whitney को भी डाला और यूएस ने भी बोला कि हम लोग भी अपना नीच टेक्नोलॉजी दे देंगे, लेकिन बात वही आती है, आप इसको बेच नहीं पाओगे कहीं। करते करते सब कुछ चल रहा था, लेकिन आपको एक बहुत बड़ी बात बता दूं, आज जो England ने किया है, Britain ने, इसने सबका सर पकड़ा दिया है, यूएस का भी, France का भी। ऋषि सुनक के साथ जो बात हुई है, इस बार उन्होंने क्लियर कट ओपन बोल दिया है आपको कि हम अपना कोई भी टेक्नोलॉजी जितना है हम पूरा पूरी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करेंगे, Rollsroyce करेगी India को, अगर India साथ में बनाना चाहता है बनाए। इनफैक्ट आईपी राइट्स भी इनके पास ही रहेंगे जॉइंट वेंचर्स का, मतलब हम AMCA में भी अपने Engines लगा सकते हैं और AMCA को भी बेच सकते हैं बाहर विथ हम लोग का Engines, एंड अगर किसी को सिर्फ इंजन चाहिए तो सिर्फ इंजन भी हम बेच सकते हैं। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है कि इसमें जो जा रहा है हम लोगों को दिया गया है, ये हम लोगों ने ऐसे ही नहीं कमाया है, जो भी चीज़ें हैं हमने अपने मेहनत से कमाया है। इसके लिए मैं बोलता हूँ फ्री में मिली हुई चीज़ें ज़्यादा दिन टिकती नहीं है। पाकिस्तान हमसे ज़्यादा उसका पर कैपिटा इनकम था एक टाइम पे, क्योंकि वो एड पे जिंदा रहता था, कभी उसने अपने मेहनत किया ही नहीं। आज हम लोग जिस मुकाम पे पहुंचे हैं, यूके को हमने पीछे ढकेल दिया है पैसे में, तो ये हमारी काबिलियत है। और इसमें यूएस यूके ने जो बोला है कि हम, सॉरी यूके ने जो बोला है कि हम अपनी पूरी टेक्नोलॉजी दे देंगे, इस पे तो General electric, pratt&whitney और saffron तीनों ने सर पकड़ लिया कि ये क्या बोल दिया है।
तो आप लोगों से मैं पूछता हूँ कि India क्या साइन कर लेगा? डील तो बहुत अच्छा है जो India को चाहिए, लेकिन नहीं करेगा India अभी साइन। India अभी भी छः सात महीना रुकेगा। क्यों रुकेगा? कंपटीशन में जब तीन है, जब पहले एक saffron आया था तो यूएस नखरा कर रहा था, फिर saffron ने जब अपना अपना चीज़ एक एक ऑफर दिया तो यूएस आके अलग अलग ऑफर देने लगा। जब यूएस ऑफर देने लगा तो सीधा यूके आ गया Tempest का लेके। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने बताया था Tempest का ऑफर दिया जॉइंट वेंचर में, फाइटर एयरप्लेन से बना लीजिए सिक्स जनरेशन का हमारे साथ, Tempest जो है उनका प्रोग्राम उसमें। लेकिन अब जब यूके ने पूरा ऑफर दे दिया है कि फुल टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और आप आईपी राइट्स भी आपके पास रहेगा, आप बेचो बनाओ जो करना है करो, तब हम लोग दो महीने और रुक जाते हैं और भी कोई अच्छा ऑफर आ जाए। अगर इन लोगों ने भी कुछ इससे अच्छा ऑफर दिया रेट नेगोशिएशन करके तो we will go with the best, otherwise नहीं तो आप इतना याद रखिए छः से सात महीने में हम लोगों का यूके के साथ डील साइन हो जाएगा for AMCA's engine and own engine for other fighter aircrafts, अगर ये लोगों ने कुछ दूसरा ऑफर नहीं दिया तो। फिलहाल तक तो वीडियो में इतना ही था और मैं आपसे लोगों से माफ़ी मांगना चाहता हूँ, कुछ दिनों से वीडियो नहीं बना पा रहा था क्योंकि मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी और काम का भी बहुत ज़्यादा प्रेशर था। होप आप लोगों को अभी से आप लोगों को चार दिन वीडियोज़ आएंगी, Thursday Friday Saturday Sunday regularly आएंगी इन चार दिन वीडियोज़। आप लोगों को होप करता हूँ अभी तक का वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए जो नए हैं, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम।